नमस्कार किसान भाईयों कैसे हैं आप लोग में हूं गोईंद पटेल और आप देख रहें खेती की पारसरा यूट्यूब चैनल आठ अगस्त 2018 को सरकान ने गजट परकासित किया जिसमें उन्होंने ऐसे अठारथ हो कीट नासा के जिसको उन्होंने बेन किया है जिसमें से जो टॉप मेरे को समझ में यह जब इतना नुकसान इतना घातक है इंसान तथा जानवरों के लिए बहुत ज्यादा घातक है सरकार का यह कहना है तो सरकार इसको बेन करने में इतनी यह को बता दूँ ऐसे सोथो किटनासक है जो भारत में ध्ढले से विखती है जो कि आसे कईठों देश जिसमें यह पूरी तरह से बैने मैं आपको बता दुच्चा अधारा में यूरोपिया पर myself an in fact you have been магramer कि इसकी घारी को देखती है कि सरकार एक्सवा laser land क्यों करती आर करती दर्टिक कर तरह से पर्तिबंध कर पहारा है नलश कार को इसका बीकल्प दिपर आ मैं आपको बता दूँ जो किरसी होती है वो राज्य सूची में आता है लेकिन किटनासक पर परतिबंध लगाना वो केंदर सरकार के मंजूरी पर रहती है खेर सरकार की सोचने में अभी बहुत टाइम है तब से पहले हम किसानों को सोचना पड़ेगा कि भाई यह जब बैन होती है कोई भी दवा तो उसके बाद हम लोग ऐसी क्या भी कलप अपना या फिर जिस तरह से किटनासक बैन होती जा रहे हैं एक दिन ऐसी आएगा जो सारे क किटनासक का यूज करते हैं आगे और भी किटनासक बेन होती जाएगी तो हम लोग क्या भी कलप लें सरकार क्या भी कलप देगी वो पता नहीं लेकिन हम लोग क्या भी कलप लें उसके बारे में हमको सोचना पड़ेगा तो इसके लिए एक बेस्ट चीज होती है जैवी खे कि यार हम अगर जैवी खेती करें तो भाई जो हम लोग होम मेड आती है वो दवा को कैसे बनाए उसके जो जंजट अगरा को देख के लोग पीछे हड़ते हैं इसके साथ एक और चीज आती है कि उससे उत्पादन कम होती है तरकार के रिपोर्ट के नुसार तो तीन साल तक थ लोग जैवी खेती करने के लिए थोड़ा सा डरते हैं लेकिन जैवी में भी एक ऐसी ऐसी मित्र फंगस हैं ऐसे किट नासक हैं जो की एक सालेंट तरीके से काम करते हैं कहने का मतला बगर हम लोग किट नासक डालते हैं किलर की तरह होता है जैसे हमारे सर में दर्द हुआ हम जो टेबलेड उसको बंद कर देते हैं तो हमको लगता है कि हमारा दर्द कम हो गया लेकिन उसीरफ जो तंत्रिका तंत्र जो हमारे माइंड के पास सिंगनल जाती उसको सिर्फ रोक कर रखता है तो इसी तरह केटनासक ऐसे है जो उसको सदनली तो अच्छा से इसको क्योर कर देता है लेकिन बाद में उसकी रेसिस्टेंसी को बढ़ा देता है उसको और एक चीज यह होती है कि जो जिस तरीके से हम लोग कीट ना सक का यूस करते हैं तो उसके सांस जो हमारे मीत्र कीट जो जाते है न तो यह भी एक रिजन रहती ह है कि जो हमारे सत्रू कीट को पॉपिलेशन को बढ़ाने का तो जैसे कि मैंने एक टो टमाटर में एक टो वील्ट आता है जो पौधे के इनिस्टेज में आता है जिसके लिए कोई भी केमिकल दवा रजिस्टर नहीं है लेकिन जैविक में ट्राइकोडर्मा है जो इसको सब्सक्राइब करते हैं मेटरिज्य मेरी शौपली ऐसे 300 टाइप से कीट है जिसको खतम करता है बवरिया बेसियाना भी लगभग उसी का विकल्प है उसके बाद बीटी आती है वर्टी सीलियम आती है ऐसे बहुत से मित्र फंगस आते हैं जो अच्छी तरीके से काम करती है तो अभी समय आ गया है कि हम लोग इसको क्या करें तो ठीक है सरकार का काम परतिबंध लगाना जो कि बहुत अच्छी बात है लेकिन अभी हमको क्या इस्टेज उठानी पड़ेगी कि जो कीट नासक होती है ना कीट नासक कर तो यूज आप कर रहे हैं कोई दिक्कत में आप को देखिये क्या होता है मीध्र फंगस तो भाई फंगी सेड़ी डालें गे तो तो मरेगा अगर हम लोग प्रियट फिक्स कर लें जैसे मिट्टी सोधन के लिए हम कोई भी पंगी सेट को अपने जो फटी लाजर के साथ मिक्स कर के खेत में ना दें तो अब मिट्टी को तो उसके बाद अगर हम लोग स्टार्टिंग स्टेश से सुरू करते हैं तो हमारे में फंगस का भी अटेक नहीं होगा तो हमको फंगी सेट भी डालने की जोरत नहीं पड़ेगी और ऐसे बहुत से कीट है जो फली छेदक कीट जैसे अपना मेटरीजम होगा फली छेदक कीट तो हमारा खर्चे भी कम होगा और हम लोग आगे भी अच्छी तरीके से इन सब का यूज करके हम लोग जैविक की तरफ एक कदम बढ़ा सकते हैं तो मेरे वीडियो बनाने का मकसद थी यही था कि हमारे जो केमिकल वाली खेती है इसके साथ हम लोग जैविक को भी थोड़ा पढ़ना चाहते हैं तो उसका लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके उसको डाउनलोड करके आप उसको पढ़ सकते हैं यह थी वीडियो जो कीट नासक का परतिबंद हुआ इससे सम्मंधित कुछ भी आपके सवाल तता सुझा हो तो